हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का NEWARI SIR के इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार फर्स्ट ग्रेड यानी कि स्कूल व्याख्याता के अंतर्गत होने वाला जो फर्स्ट पेपर है, स्कूल व्याख्याता के विद्यार्थियों को पता होगा कि हम दो पेपर्स होते हैं। पहला वाला पेपर होता है जीके एंड जीएस का और सेकंड पेपर आपके रिलेवेंट सब्जेक्ट का होता है। तो जीके एंड जीएस के अंदर 10 नंबर के जो है मैथ्स के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, जिसके अंदर एक दो क्वेश्चन आपके रीजनिंग का भी रहता है। तो जो आपके मैथ्स का पोर्शन रहने वाला है उसको अपन कंप्लीट कर रहे थे। उसके सिलेबस को मैंने आपके सामने अच्छे से डिक्लेयर किया था कि इसका सिलेबस में क्या-क्या मेंशन किया गया है और आपको कौन-कौन सी चीज़ों को पढ़ना है। उसके बाद में हमने हमारे मेंसुरेशन टॉपिक को यानी क्षेत्रमिति वाला टॉपिक कंप्लीट कर लिया था, जिसके अंदर घन, घनाभ, बेलन, शंकु, चिन्हक, इन सभी के बारे में बहुत अच्छे से समझा। इसके बाद में हमारे पास एक दे रखी थी हमारी मैथमेटिक्स, जो कि सेकेंडरी लेवल की, जिसके अंदर आपसे natural number, rational number, irrational number, इसके बाद में इनके डेसिमल एक्सपेंशन के बारे में और आपके लॉ ऑफ एक्सपोनेंट वगैरह जो है उसके बारे में आपको पढ़ना था। तो लास्ट क्लास के अंदर मैंने आपको डेसिमल एक्सपेंशन तक की बातें डिक्लेयर कंप्लीट अच्छे तरीके से समझा दी थी कि डेसिमल एक्सपेंशन होता क्या है और ये कितने प्रकार के होते हैं। जैसा कि मैंने आपको कल बताया था, डेसिमल एक्सपेंशन दो प्रकार के होते हैं, एक होते हैं अनावृत और एक होते हैं आवृत्ति वाले। अनावृत का मतलब है कि पॉइंट के बाद में यानी दशमलव के बाद की जो संख्याएँ हैं वो रिपीट नहीं होती है, वो अलग-अलग हर बार संख्या आती है। और उसके उदाहरण दिए थे जैसे कि पाई की वैल्यू तो तीन पॉइंट चौदह one five nine two six five three five nine, फिर मैंने रूट टू की वैल्यू बताई थी, ऐसे ही रूट थ्री की वैल्यू होती है, ठीक है। और आवृत्ति वाली डेसिमल्स कौन सी होती है, जिसके अंदर पॉइंट के बाद की संख्या या तो फिक्स होगी कि एक होगी, दो होगी, तीन होगी, और अगर ज़्यादा बार है तो वो सभी संख्याएँ रिपीट हो रही होगी, यानी बार बार आ रही होगी। जैसे दो बटे तीन था, फिर जीरो पॉइंट दो दो दो, जीरो पॉइंट एक सौ इक्यावन, बाईस बटे सात, ये सब जो है कुछ ऐसी संख्याएँ हैं जो आवृत्ति संख्या कहलाती है। अब इनसे हमसे ये क्वेश्चन नहीं पूछा जाता कि आवृत्ति कौन सी है, अनावृत कौन सी है। हमें तो इसमें क्वेश्चन दिया जाता है और क्वेश्चन दे करके उसके अंदर पूछा जाता है कि बताइए इसके अंदर जो है आपका कौन सा डेसिमल एक्सपेंशन होगा। अब ये सब चीज़ें हमें कैसे पता चलेगी, दो संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्या है, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो इनके लिए पहले आपको कुछ नोट डाउन करना है, उसके बाद में इनके जो प्रैक्टिस के लिए मैं क्वेश्चंस लेकर के आया हूँ, आपके पीवाईक्यूज लेकर के आया हूँ, ताकि वो आपको समझ आ जाए कि हमें किस प्रकार से क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। ठीक है, चलिए तो आज की क्लास के नोट्स बनाना आप शुरू करिएगा। और सबसे पहले हम समझेंगे आपके पास में जो इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट्स है उनको नोट डाउन करिए। देखिए सबसे पहले आ जाता है नोट पॉइंट के अंदर पहला पॉइंट कि दो संख्याएँ हैं ए और बी, मान लेते हैं दो संख्याएँ हैं ए और बी, ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में परिमेय संख्या कौन-कौन सी आती है ये हमें पता लगाना हो। यानी दो संख्याएँ दे देगा आपको, इसके ऊपर बेस्ड क्वेश्चन आया है, जैसे पाँच और दस। अब पाँच और दस के बीच में परिमेय संख्याएँ कितनी आ रही है और कौन-कौन सी आ रही है वो कैसे पता चलेगा, तो वो हमें इस फॉर्मूले से पता चलता है, ए के प्लस बी अपॉन में के प्लस वन, और फिर आप के की वैल्यू जितनी निकालनी है, तीन अगर परिमेय संख्या निकालनी है तो के की वैल्यू एक दो तीन पुट करना, चार निकालनी है तो एक दो तीन चार पुट करना, पाँच निकालनी है तो एक दो तीन चार पाँच पुट करना। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो अगर हमें दो संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालनी हो तो उसके लिए सूत्र है हमारे पास ये ए के प्लस बी अपॉन में के प्लस वन, और के की वैल्यू क्या है वन टू थ्री फोर इस प्रकार से। ठीक, समझ में आ गई बात? तो ये याद रखना कि दो संख्याओं के बीच में परिमेय संख्या निकालने के लिए जो सूत्र है हमारे पास वो क्या है, ए के प्लस बी अपॉन में के प्लस वन। ठीक है, चलिए दूसरा है हमारे पास में ए और बी के बीच में अपरिमेय संख्या। क्या ए और बी के बीच में अपरिमेय संख्याएँ कितनी है? तो जब आपसे परिमेय संख्या पूछी जाएगी तब तो आप यूज कर लोगे ए के प्लस बी अपॉन में के प्लस वन। अब अपरिमेय पूछी गई तो, तो इरेशनल संख्याओं के बारे में जब पूछा जाएगा तब आप क्या करोगे, ए बी की पावर वन बाय के कर दोगे। क्या करोगे, ए इंटू बी की पावर वन अपॉन में के, और के की वैल्यू क्या क्या है तो one two three four five six इस प्रकार से आप इनफाइनाइट तक जितनी संख्या निकालनी है उतनी के की वैल्यूज पुट करते जाओगे। समझ में आ गई बात? तो परिमेय संख्या निकालने का सूत्र और अपरिमेय संख्या निकालने का जो सूत्र है वो आपको याद रखना है। और जब भी आपसे कभी भी अब कोई दो संख्या दे करके परिमेय संख्या पूछे, इनके बीच में चार परिमेय संख्या बताओ, इनके बीच में पांच परिमेय संख्या बताओ, या इनके बीच में कौन सी परिमेय संख्या हो सकती है, तो वो सब आप इन दोनों सूत्रों से आसानी से सॉल्व करके पता लगा सकते हो। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो अब मुझे नहीं लगता कि इन दोनों फॉर्मूलों को यूज करने में आपको कहीं पर भी कोई ज़्यादा बड़ी समस्या होने वाली है। यूज कर लोगे ना? आगे मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा, वहां इनका यूज होगा।
ऐसे ही हमें अब कुछ नोट पॉइंट है जिनको याद रखना है डायरेक्ट क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए। डायरेक्ट बोले तो क्वेश्चन देखते ही आंसर निकालने के लिए आपको जो मैं अभी छः सात पॉइंट लिखवा रहा हूँ वो याद कर लेना। तो पहले दो पॉइंट कंप्लीट हो गए। अब आपके क्वेश्चंस के लिए जैसे कि देखो, अगर कहीं पर लिखा हुआ हो ज़ीरो पॉइंट ए की पावर बार, है ना, ज़ीरो पॉइंट ए बार, ए की जगह कोई संख्या होगी, जैसे ज़ीरो पॉइंट सिक्स बार लिखा हुआ है, ज़ीरो पॉइंट थ्री बार लिखा हुआ है, ज़ीरो पॉइंट फोर बार लिख दिया, तो आप क्या करोगे, उसका आंसर जो भिन्न में होगा वो क्या होगा, ए अपॉन में नाइन। क्या होगा, ए अपॉन में नाइन हो जाएगा। समझ में आ गई बात। ऐसे ही जब आपको ज़ीरो पॉइंट दो संख्याएँ ए बी की पावर बार दे रखी हो तो आप लिखोगे ए बी अपॉन में 99। तो यहाँ पर एक चीज आपको याद क्या रखनी है, जितनी संख्याओं के ऊपर बार होते हैं उतने ही नीचे 9 से डिवाइड किया जाता है, और जिनके ऊपर बार नहीं है उतने ही नीचे जीरो लगाए जाते हैं। क्या किया जाता है, जीरो लगाए जाते हैं। समझ में आ गई बात, क्लियर है। ऐसे ही थर्ड नंबर पर आता है जैसे zero point A B C की पावर बार, तो क्या हो जाएगा सॉल्यूशन इसका, यानी इसकी भिन्न क्या हो जाएगी, ए बी सी अपॉन में नौ सौ निन्यानवे। समझ में आ गई बात, ठीक है। सर याद ही करवाओगे क्वेश्चन कैसे? अरे भाई आगे बहुत सारे क्वेश्चन लेकर के आया हूं मैं, बहुत सारे। बस एक बार आप इन चीजों को समझ जाओ और आपको ये विजुलाइज हो जाए कि हाँ किस प्रकार से हम क्या कर रहे हैं। बाद में तो डायरेक्ट आपका क्वेश्चन देखा आंसर, क्वेश्चन देखा आंसर, क्योंकि इनका जो है सॉल्यूशन वैसे बहुत लंबा होता है। एक्स के इक्विवेलेंट रखो, फिर वहां से उसको इधर से माइनस करो प्लस करो, बहुत लंबा सॉल्यूशन है और हमें इतना लंबा नहीं करना है। हमें तो एग्जाम में क्या करना है, क्वेश्चन देखते ही आंसर निकालना है, इसलिए मैं ये ट्रिक्स बता रहा हूं, ठीक है। फोर्थ नंबर पर याद रखना, अगर जीरो पॉइंट ए और फिर बी की पावर में बार आ जाए, यानी केवल एक के ऊपर बार लिखा हुआ हो, तो क्या करोगे, ए बी माइनस ए करोगे और नीचे एक के ऊपर बार है तो एक नौ और एक के ऊपर बार नहीं है तो एक जीरो। जिसके ऊपर बार है उतने तो नीचे नौ आएंगे और जितनों के ऊपर बार नहीं है उतने नीचे जीरो आते हैं। ऐसे ही देखो ये रहा पांचवा, जीरो पॉइंट ए बी और सी की बार है ना, तो क्या हो जाएगा, A B C minus A B upon में नौ सौ, ठीक है। ऐसे ही सिक्स नंबर पर zero point A B C के ऊपर बार है तो क्या हो जाएगा, A B C minus A upon में दो के ऊपर बार है तो दो नौ आ जाएंगे और एक के ऊपर बार नहीं है तो एक जीरो आ जाएगा। समझ में आ गई बात।
तो अब आपको मुझे लगता है ये क्लियर हो गया होगा कि कितनों के ऊपर बार है, कितनों के ऊपर बार नहीं है, तब क्या करना है। तो जितनों के ऊपर बार होता है उतने तो नौ लगाते हैं और जितनों के ऊपर बार नहीं है उतने जीरो लगाते हैं। कहाँ पर? नीचे डिवाइड के अंदर। ऊपर क्या करना है, जो संख्या आ रही है वो एज it is लिखनी है, ठीक है, अगर सभी के ऊपर बार है तो। फिर अगर बार किसी पर नहीं है तो उसको टोटल में से माइनस कर देने का है। जैसे यहाँ देखो ए बी और सी की पावर बार है तो हम क्या करेंगे, ए बी सी पूरी संख्या लिखेंगे, उसमें से जिसके ऊपर बार नहीं है उसको माइनस करेंगे, यानी ए बी को माइनस करेंगे। समझ में आ गई बात, क्लियर है? तो मुझे उम्मीद है कि अब आप ये जो है सभी फॉर्मूला समझ चुके होंगे। जब आपके ये फॉर्मूला समझ में आ चुके हैं और आपको अब ये हो चुका है कि हाँ सर अब हम फॉर्मूले वगैरह से जो है क्वेश्चन तो कर लेंगे, कर लोगे ना? तो अब हम आगे क्या करते हैं, क्वेश्चंस करते हैं, ताकि आपको क्या हो जाए, एक सेटिस्फेक्शन मिले कि हाँ जो हमने पढ़ा उसका यूज कैसे करना है। ठीक है, चलिए देखिएगा अब आप आराम से अब अपनी कॉपी के अंदर नोट्स बनाइएगा। पहला क्वेश्चन आया आपके पास में 0.5 बार। अब अगर मुझे ये एग्जाम में मिल गया, सॉरी आपको ऐसे नहीं दे करके पहले स्पष्ट नहीं दे करके ऐसे दे दिया 0.5555 और ये चलता रहेगा, ऐसा दे दिया हमें। ठीक है, अब अगर ऐसा दे दिया हमें कि 0.55555, अब जब ऐसा दे दिया जाता है तो हम इसको सबसे पहले तो बार के रूप में लिखेंगे, यानी इसको हम लिखेंगे 0.5 और 5 ही बार बार रिपीट हो रहा है ना, तो 5 के ऊपर ही बार आ जाएगा। अगर दो संख्या रिपीट हो रही होती तो दोनों के ऊपर बार आता। ठीक है, तो 5 रिपीट हो रहा था इसलिए हमने क्या करा, 5 के ऊपर बार लगा दिया। अब ये क्या हो गया, 0.5 बार हो गया। अब 0. ए बार था उसको हम क्या लिख रहे थे, ए अपॉन में 9, यानी इसको हम क्या लिख देंगे, सीधा सा 5 अपॉन में 9। यही हमारा आंसर है। तो जब आपको एग्जाम में ऐसा दिखे कि 0.555555 है तो उसका मतलब है कि ये क्या लिखा है, 5 अपॉन में 9 लिखा है। क्लियर है एकदम अच्छे से? तो इस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में, अभी आगे आपको दिखाऊंगा मैं। ठीक है, चलो देखो एक और क्वेश्चन लेते हैं हम इसी टाइप का। हमने एक क्वेश्चन लिया zero point six seven six seven six seven six seven और ये ऐसे रिपीट हो रहा है।
तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इस क्वेश्चन के अंदर क्या हो रहा है, जल्दी से देखिए। Zero point six seven six seven six seven का पूरा पेयर, यानी कि सिक्स और सेवन, सिक्स और सेवन, सिक्स और सेवन, दोनों के दोनों साथ साथ में क्या हो रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं, आवृत्ति हो रही है, रिकरिंग हो रहे हैं। समझ में आई बात? बार बार आ रहे हैं, आ रहे हैं ना बार बार, तो इन्हीं के ऊपर क्या लगेगा, बार। अरे जो बार बार आएगा उसी के ऊपर बार लगेगा, यही तो समझाया है मैंने अभी तक। अब आपको ये क्लियर हो गया कि ये क्या हो जाएगा, बताइए। 0.67 आ रहा है बार बार, लगा दो इसके ऊपर बार, लगा दिया इसके ऊपर बार। जैसे ही 0.67 बार लिखा, बताइए ये कौन सा वाला टाइप हो गया, सेकेंड वाला टाइप हो गया। क्या बन गया ये, zero point zero point A B के ऊपर बार, यानी ये क्या हो जाएगा अब, ए बी यानी सिक्स सेवन डिवाइड हो जाएगा, दो के ऊपर बार है तो दो नौ से डिवाइड होगा ये, बस ये लो आ गया आंसर। बताओ है क्लियर है? अरे बताओ छोटू डॉन, सही है? चलो भैया, तो 67 अपॉन में 99 अपना आंसर आ गया। बस, तो आपको इसी प्रकार से ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। सर इतने ही करवाओगे? अरे नहीं भाई, अभी तो बहुत सारे क्वेश्चंस करने हैं। चलो देखो नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आया अपने पास में, एक आया कि zero point five six seven, five six seven, five six seven और ये रिपीट होता रहेगा। अच्छा सर, अरे भाई जब zero point five six seven, five six seven, five six seven repeat हो रहा है तो हम इसको क्या लिखेंगे? अरे हम इसको क्या लिखेंगे, जल्दी बोलो। इसको हम लिखेंगे zero point five six seven के ऊपर बार, ठीक है। जो संख्याएँ रिपीट होती है उनके ऊपर बार आता है, लगा दिया फाइव सिक्स सेवन के ऊपर बार। अब ये क्या बन गया, zero point A B C के ऊपर बार, यानी ये हो जाएगा ए बी और C divide by nine nine nine. बस यही अपना आंसर है। समझ में आ गई बात, ठीक है। फाइव सिक्स सेवन अपॉन में क्या हो जाएगा, नाइन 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 नाइन, बस। तो ऐसे हमें जो है इस प्रकार के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। क्लियर है आपको, चीजें समझ में आ रही है ना? अगर फिर भी मैं देखो, वैसे तो सभी फॉर्मूले जितने भी मैंने फॉर्मूले बताए हैं उन सभी फॉर्मूलों पर बेस्ड क्वेश्चन करवाऊंगा, लेकिन फिर भी अगर कहीं पर आपका कोई डाउट रहता है तो मुझे बता दीजिएगा, ठीक है। किसी भी प्रकार का कि सर ये चीज़ मेरे समझ नहीं आई है तो वो मैं आपको बता दूंगा। चलो बढ़ते हैं अब अपन आगे की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन है 0.46, ठीक है, और बार केवल है सिक्स के ऊपर। बार किसके ऊपर है? केवल और केवल सिक्स के ऊपर बार लगाना है, पूरे सिक्स फोर सिक्स के ऊपर बार नहीं लगाना, केवल और केवल किसके ऊपर बार लगाना है? सेवन के, सिक्स के ऊपर बार लगाना है। तो अब यहाँ पर क्या हो जाएगा बताइए, तो यहाँ पर भी सीधी सी बात है, जितनों के ऊपर बार है उतनों का तो डिवाइड, और जितनों के ऊपर बार नहीं है उतने जीरो लग जाएंगे। तो ये क्या है? 0.46, तो हम इसको लिखेंगे पहले तो फोर सिक्स, फिर माइनस करेंगे जिसके ऊपर बार नहीं है उसको, बार किसके ऊपर नहीं है? फोर के ऊपर, तो फोर माइनस होगा, फिर डिवाइड कितनों के ऊपर बार है? एक के ऊपर, तो एक तो नौ आ जाएगा, और एक के ऊपर बार नहीं है तो जीरो लग जाएगा, बस ये लो। अब क्या हो जाएगा, ये हो गया 42 अपॉन में 90। अब इसको आप और सिंप्लीफाई कर सकते हो, आपकी इच्छा करे तो। जैसे कि हम इसको सिंप्लीफाई अगर करना चाहें तो ये सिंप्लीफाई किससे हो जाएगा, छः से कर लो, छः सत्ते बयालीस हो जाएगा, और ये हो जाएगा छः से पंद्रह बार, यानी अपना आंसर आ गया सात बट्टे पंद्रह। समझ में आ गई बात? तो सात बट्टे पंद्रह को अपन क्या कह सकते हैं, जीरो पॉइंट फोर सिक्स बार कह सकते हैं, ठीक है। अगर फिर भी इसमें कुछ क्लियर नहीं हो रहा है तो बता दीजिएगा। समझ में आ गई ना बात? तो ये हमने जो अभी पीछे फॉर्मूले देखे थे उनसे रिलेटेड कुछ कॉन्सेप्ट्स को अपन क्वेश्चन के माध्यम से समझ रहे हैं। आगे मैं क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, जोड़ बाकी गुणा भाग वाले भी, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, देखिएगा आप नोट डाउन जरूर करें, नोट्स जरूर बनाएं। अगर टाइम चाहिए हो तो स्क्रीनशॉट के लिए बता दीजिएगा, पर जरूर आप जो है क्या करें, थोड़ा सा नोट डाउन जरूर करें, नोट्स जरूर बनाएं, जो ट्रिक्स है जो कॉन्सेप्ट्स है उनका यूज जरूर करें। नेक्स्ट अपने पास क्वेश्चन आया कि 0.578, ठीक है, और बार जो है वो लगा हुआ है केवल और केवल 78 के ऊपर, ठीक है। क्या हुआ है, केवल 78 के ऊपर मैंने बार लगाया है। तो अब इसको मुझे सॉल्व करना है, तो मैं क्या करूंगा, सीधा सा दिख रहा है 0.578 लिखा है, यानी कि इसको लिखूंगा पहले तो मैं क्या 578, इसमें से माइनस क्या करूंगा, जिसके ऊपर बार नहीं है, बार किसके ऊपर नहीं है, 5 के ऊपर, तो 5 का डिवाइड माइनस कर देंगे। फिर डिवाइड करेंगे किससे, तो डिवाइड उससे करेंगे, जितने बार है उतने तो नौ, और जिसके ऊपर बार नहीं है उतने जीरो। यानी देखो एक और दो के ऊपर बार है तो दो तो नौ आएंगे, और पाँच के ऊपर बार नहीं है तो एक जीरो आ जाएगा। बस अब इसको माइनस कर लो तो ये हो जाएगा five seven three divide by नौ सौ नब्बे। क्लियर है? बस अब इसको सॉल्व कर लेना सिंपली, ठीक है। अगर ये कटता हो आगे तो आपको काटना है, नहीं कटे तो अपने को ज़्यादा जो है ऐसे नहीं सोचना है कि नहीं सर कट नहीं रहा तो अब क्या करूँ, नहीं कट रहा तो नहीं कटे, अपन क्या कर सकते हैं, है ना। समझ में आ गई बात? चलिए, तो इस प्रकार से आपको जो है इस टाइप के क्वेश्चंस को सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास में क्या, थ्री पॉइंट वन टू और बार है केवल टू के ऊपर। अब ये क्वेश्चन देखो थोड़ा सा नया आ गया है ना, क्योंकि अभी तक जो हमने संख्याएं ली थी वो सब कैसी संख्याएं थी, जीरो पॉइंट, क्या थी, जीरो पॉइंट में कुछ था। लेकिन अब अपने पास में क्या आ गया, अब जीरो पॉइंट में नहीं आया, अब आ गई संख्या के पॉइंट में कुछ, जैसे तीन पॉइंट में है, ऐसे ही आगे और क्वेश्चन आने वाले हैं जैसे फोर पॉइंट कुछ होगा, टू पॉइंट कुछ होगा। तो जब ऐसा आता है अपने पास क्वेश्चन तो हमें क्या करना है, पहले जो आगे वाली संख्या उसको अलग कर देना है, यानी तीन को अलग कर दो और इसके प्लस में लिख लो जीरो पॉइंट वन टू बार, ऐसे करना है। यानी जो पॉइंट के आगे संख्या आ रही है उसको अलग कर लो और पॉइंट के बाद वाली संख्या को अलग कर दो, ठीक है। अब ये जो तीन है इसका कुछ नहीं करना है, इसको एज इट इज रखना है। हमें सॉल्व करना होता है केवल जीरो पॉइंट वन टू बार को। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो क्या करोगे, वही बारह फिर माइनस एक के ऊपर बार नहीं है तो एक डिवाइड बाय कितनों के ऊपर बार है, एक के ऊपर तो एक नौ, एक के ऊपर बार नहीं है तो एक जीरो, और ये प्लस इसका तीन चलता रहेगा। तो ये क्या हो जाएगा, तीन प्लस बारह में से एक गया ग्यारह बटे नब्बे, ठीक है। तो इसको अपन क्या लिख सकते हैं, इसको अपन लिख सकते हैं तीन सही ग्यारह बटे नब्बे, ठीक है। ये अपना हो जाएगा आंसर। तो तीन पॉइंट वन टू बार को मैं क्या लिख सकता हूं, तीन सही ग्यारह बटे नब्बे लिख सकता हूं। ये मैं आपको समझाना चाह रहा हूं। जब अपने पास में क्वेश्चंस आएंगे बार वालों को ऐड करिए या बार वाली संख्याओं का गुणा करिए, तो हम बार वालों का गुणा या मल्टीप्लाई करने से बेटर है कि हम डायरेक्ट इसको यूज करें, उसको भिन्नों में बदल लें और फिर अपन उनको सॉल्व करें ताकि अपना आंसर जल्दी से जल्दी आए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, आगे क्वेश्चन करते हैं। और क्वेश्चन लिया अपन ने 2.65 और बार आ गया 5 के ऊपर। इस क्वेश्चन को करेंगे सॉल्व हम, तो क्या हो जाएगा? सीधी सी बात है, पॉइंट के आगे की संख्या को अलग करना है, पॉइंट के पीछे की संख्या को अलग करना है। तो हम इसको क्या लिखेंगे, दो प्लस जीरो पॉइंट सिक्स और फाइव के ऊपर बार आ जाएगा, ठीक है। फिर हम क्या कर लेंगे इसको, अब वही sixty five minus six divide by एक के ऊपर बार है, एक के ऊपर नहीं है, तो नाइन और जीरो और ये टू ऐड हो जाएगा। तो ये अपना क्या बन जाएगा, टू, और ये कितना है फिफ्टी नाइन, तो दो सही उनसाठ बटे नब्बे। अगर कट रहा हो तो हम इसको सिंपल करने की कोशिश करेंगे, नहीं कटता है तो एज इट इज जो आ रहा है वही लिख देंगे। समझ में आ गई बात, ठीक है, ये भी क्लियर है। तो दो पॉइंट सिक्स फाइव बार को अपन क्या लिखेंगे, ये मुझे लगता है अब आपको क्लियर हो गया होगा। अब मैं आपको करवाता हूं जो अपने आपके आरपीएससी हो चाहे आरएसएमएसएसबी बोर्ड ने पूछे हुए क्वेश्चंस है, यानी जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं या जिस टाइप के क्वेश्चन इस टॉपिक से अभी तक पूछे गए हैं, अब मैं आपको वो करवाने जा रहा हूं। और जो अब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा ऐसे आरपीएससी ने भी कई बार पूछे हैं और भी कई एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं, इसलिए उनको बहुत अच्छे से सीखिएगा। देखिए करेंगे अपन क्वेश्चन और इसको नोट डाउन कर लेना, ठीक है, क्योंकि इसी टाइप का आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड आप ही के एग्जाम में आ चुका है क्वेश्चन। क्वेश्चन है 3.12 और 1 2 दोनों के ऊपर है बार। बार है ना, जब भी आपके एग्जाम में आए तो आप एक बार थोड़ा सा ध्यान से देखना कि दोनों संख्याओं के ऊपर बार है या एक के ऊपर बार है, ठीक है। फिर आया अपने पास 5.34 के ऊपर बार, फिर आया अपने पास में 2.16 के ऊपर बार, ठीक है। ऐसा क्वेश्चन अपने को दे दिया गया है। अब इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन अपन से पूछा जा रहा है, यानी कि अब इसको जो है अपने सॉल्व करना है और इसका आंसर क्या आएगा वो बताना है। तो जब भी एग्जाम में आपको ऐसा क्वेश्चन दिख जाए तो सबसे पहले तो मैंने क्या बोला, जीरो पॉइंट में कुछ बनाओगे। अगर जीरो नहीं है पॉइंट के आगे तो आप उस संख्याओं को अलग कर दो। तो तीन पॉइंट बारह बार है तो अपन क्या करेंगे, तीन प्लस जीरो पॉइंट बारह बार कर देंगे। ऐसे ही इसको कर देंगे पाँच प्लस जीरो पॉइंट चौंतीस बार, ऐसे ही दो प्लस जीरो पॉइंट सोलह बार। क्लियर है?
अब ये अपन ने सबने अलग अलग कर दिया इसको मिल करके। अब क्या करेंगे, संख्या संख्या तो अलग ऐड कर दो और ये जो पॉइंट और बार वाले हैं इनको अलग कर दो। तो देखो तीन और पाँच, आठ और दो दस, कितने हो गए ये तो दस हो गए, प्लस ये जीरो पॉइंट बारह बार प्लस जीरो पॉइंट चौंतीस बार प्लस जीरो पॉइंट सोलह बार, ठीक है। अब क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट बारह बार को अपन क्या लिखेंगे बताइए, है? तो भाई सीधी सी पहले तो संख्या लिख लो, बारह लिख लिया। अब माइनस क्या होगा इसमें, कुछ भी नहीं, क्योंकि ऐसी कोई संख्या है ही नहीं जिसके ऊपर बार नहीं है। तो बारह बट्टे क्या हो जाएगा, दोनों के ऊपर बार है तो दोनों आ जाएंगे, फिर प्लस ये इधर दस तो है ही है, ठीक है ना, इसको नहीं भूलना है। और इधर भी क्या है देखो थर्टी फोर पूरा आएगा, कोई माइनस नहीं होगा, और नीचे दो नौ आ जाएंगे। फिर प्लस सोलह के सोलह पूरे आएंगे, कोई माइनस नहीं होगा, और नीचे डबल नौ आ जाएंगे, ठीक है। अब ये दस एज इट इज चलेगा और इन सबको अलग से जोड़ दो, तो इन सब के नीचे कॉमन है 99, उसको ले लिया बाहर, ऊपर जुड़ जाएगा बारह प्लस चौंतीस प्लस सोलह, बारह प्लस चौंतीस प्लस सोलह, ठीक है। तो ये हो जाएगा दस प्लस चौंतीस और छः कितना हो जाएगा, चालीस, पचास, पचास और साठ और बासठ, तो ये हो गया बासठ बटे नाइन्टी नाइन। क्या हो जाएगा, दस प्लस बासठ बटे नाइन्टी नाइन। क्लियर है। अब आप लोगों को ये चीज पहले ही मैं समझा चुका हूं कि किसी संख्या के नीचे जितने नौ है उतनों के ऊपर बार और जितने जीरो है उतनों के ऊपर बार नहीं। यहां पर बताइए कि बासठ बटे नाइन्टी नाइन लिखा है, इसका मतलब ये क्या लिखा है, ये लिखा हुआ है जीरो पॉइंट सिक्सटी टू बार, है ना। दोनों के ऊपर बार आ जाएगा क्योंकि सिक्सटी टू अपन में डबल नाइन है तो दोनों आ जाएंगे, और माइनस कुछ होगा नहीं क्योंकि ऐसा कोई है ही नहीं जिसके ऊपर बार नहीं हो। अब 10 प्लस जीरो पॉइंट बासठ बार को जोड़ोगे तो ये क्या हो जाएगा, दस पॉइंट बासठ बार, और यही अपना आंसर है। और ऐसा क्वेश्चन अपन से पूछा जाता है, क्यों? क्योंकि जब आप डायरेक्ट ऐड करोगे तो हो सकता है आप कुछ गलती कर जाओ, लेकिन जब आप ऐसे सिस्टमेटिकली ऐड करोगे तो आपका आंसर सही आएगा, ठीक है। अब किसी के दिमाग में आ रहा हो कि सर 12 और 34 और 16 को डायरेक्ट ऐड करूंगा तब भी बासठ आ रहा था, तो मैं तो डायरेक्ट दस पॉइंट बासठ बार लिख लेता। भाई ये कोइंसिडेंट है कि इस क्वेश्चन में ये सही हो रहा है, लेकिन हर क्वेश्चन में ये सही नहीं होगा। अभी जस्ट मैं आगे आपको दिखाने वाला हूँ, तब आपको दिखेगा कि हाँ सर ये तो सभी में सही नहीं हो रहा है। समझ में आ गई बात? ठीक है, क्योंकि जब आपने किसी मान लो अभी दो के ऊपर ही बार होता तो एक माइनस होता तो ये तो ग्यारह हो जाता है ना, जबकि आप डायरेक्ट ऐड करोगे तो बासठ होगा, जबकि ऐसे ऐड करोगे तो इकसठ आता फिर, तो इसलिए चेंज होगा, लेकिन वो अलग क्वेश्चन में होगा। अभी ये बाय चांस जो है संख्या ऐसी आ गई कि इनको ऐसे ऐड करो चाहे ऐसे प्रोसेस से ऐड करो, सेम आ रही है। ठीक, ठीक है दोस्तों, तो आपको मुझे उम्मीद है कि ये बार वाली संख्याओं को जोड़ना आ चुका होगा और आप लोग समझ चुके होंगे कि किस प्रकार से बार वाली संख्याओं को हम जोड़ सकते हैं। ठीक है, अब इनको गुणा करना, माइनस करना और जोड़ने का हर बार ऐसे इतना लंबा प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं है। मैं आपको एक ट्रिक भी बताने वाला हूँ, यानी इसका जो दूसरा मेथड है जोड़ने का वो भी बताने वाला हूँ। बस आप लोगों को क्या करना है, लगातार जुड़े रहना है और अपने दोस्तों के साथ में शेयर जरूर करना है ताकि हमें भी आपसे मोटिवेशन मिले और आप लोगों के लिए लगातार क्लासेस लाने का प्रयास किया जाए। ठीक है, तो आगे की जो क्लासेस हैं वो मैं आपको बता दूंगा, मतलब आगे का जो भी प्रोसेस है, आगे की जो मेथड है वो भी मैं आप लोगों को समझा दूंगा। ठीक है, अभी आपको जो है अपनी क्लास को अपन यहीं पर करेंगे समाप्त, मिलेंगे अगली क्लास के अंदर, तब तक के लिए bye bye, love you all of you, please take care and please share with your friends. जय हिंद, जय भारत।